तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के नेक्स्ट इन Novel के एपिसोड नंबर 245 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng को मारने के लिए Sector लॉर्ड का बंदा पड़ा हुआ था, वहीं पे अब उसी Sector लॉर्ड को बंदे को मारने के लिए पूरी की पूरी आर्मी उसके पीछे लग गई थी ताकि उसको मारा जा सके। और अब फिर हमें Sector लॉर्ड वुकी को दिखाया जाता है जो कि पागलों की तरह भाग रहा होता है। वहाँ पर वो अपने टेन थाउजेंड किलोमीटर एरिया की तरफ देखता है जहाँ पर आर्मी उसके पीछे पड़ी हुई होती है और वो क्या था कि आखिर में इतना ज़्यादा अनलकी कैसे हो सकता हूँ, मैं तो सिर्फ एक यूनिवर्सल लेवल नाइन के बंदे को चेज करने के लिए गया था और यहाँ पर मैं एक बीस्ट नेस्ट के आकर टकरा गया और यहाँ पर तो एक हज़ार बीस्ट मेरे पीछे पड़े हुए हैं, जिसमें से तीन तो ऐसे हैं जो कि Sector लॉर्ड लेवल नाइन के बंदे हैं और ये तीनों मुझे आसानी से मार सकते हैं। और यहाँ पर तो वो बंदा अपने असासिनेशन ऑर्डर को नहीं देख रहा था और सिर्फ सिर्फ अपनी जान की पड़ी हुई थी कि कैसे भी करके मैं अपनी जान बचा लूं, उसका ऑर्डर बाहर में जाए। और यहाँ पर उसको फ्लाई करके बहुत ही रफ्तार से भाग रहा होता है, रास्तों में टेढ़े मेढ़े थे बिल्कुल सांप की तरह टेढ़े मेढ़े करके भाग रहा होता है, जबकि वो Sector लॉर्ड के बेस भी उसको पकड़ने के लिए आ रहे होते और यहाँ पर वो दो किलोमीटर लंबा लेजार्ड बीस्ट की रनिंग स्पीड भी उन टेढ़े मेढ़े रास्ते से थोड़ी सी स्लो हो रही थी क्योंकि उसका साइज भी बड़ा था और वहां पर उसको जाने के लिए थोड़ी सी स्ट्रगल भी करनी पड़ रही थी, जिसके मर्तबा वो की वहां पर भाग रहा होता। वो क्या था क्या हुआ, मैं उस बंदे को नहीं पकड़ पाया, मुझे अपनी जान बचानी है। और यहाँ पर वो आगे बढ़कर टेन थाउजेंड किलोमीटर के डायरेक्शन पे उठता है, जहाँ पे वो क्या था कि अभी वो मेरे पीछे नहीं आए हुए हैं, जिसके मर्तबा मैं यहाँ पर रोक सकता हूँ। हमें बताया जाता है कि वो ऐसे ही आगे भागने लग रहा होता है और यहाँ पे हमें एटीन सेवनटीन केप्स को दिखाया जाता है, हमें Sector लॉर्ड बंदे को दिखाया जाता है जो कहता है कि वो यूनिवर्सल लेवल नाइन का बंदा जरूर उस बीस्ट के हाथों मारा गया होगा, लेकिन मुझे अपने गॉड्स के ऑर्डर के अनुसार उस पंख की आइडेंटिटी को भी कंसीडर करना होगा, तभी मैं अपने मिशन को सक्सेसफुल मान सकता हूँ। लेकिन अगर मैं इस जगह आइस फॉल्स में रहा तो मैं उन सब बीस्ट के हाथों मारा जाऊंगा। और यहाँ पर उसको आइडेंटिटी के रूप में Luo Feng के क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन को देखना था, क्योंकि उसी के अंदर Luo Feng मारा जाता तो क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन आ जाता है। और यहाँ पर उसको रेटेड आइडेंटिफिकेशन टैग भी चाहिए जो कि सिर्फ Luo Feng को ही मिला होता है और उसे डर था कि अगर वहां पे वो मारा भी क्यों ना गया हो तो अभी वहां पे कई सारे बीस्ट मौजूद होंगे और वो वहां पे गया तो उसकी भी बैंड बजने वाली है।
लेकिन फिर भी उसको उसकी आइडेंटिफिकेशन कंफर्म करनी ही थी। और यहाँ पे हमें Sector लॉर्ड वुकी को दिखाया जाता है, जो कि 817 किप्स के सामने ही खड़ा होता है, बहुत ज़्यादा नर्वस और हैरान परेशान होता है कि आखिर मुझे करना क्या चाहिए। ये दोनों रास्ते बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। और वुकी अपने कॉन्शियसनेस में जाके नेटवर्क से कनेक्ट होता है और यहाँ पर कहता है कि मुझे अभी जाके बाकियों के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी होगी कि आखिर वो लोग कैसे कर रहे हैं। और अब फिर हमें सीन चेंज कर ब्लड रिवर वर्ल्ड के nine star ocean area control by virtual company को दिखाया जाता है, जहां पर Sector लॉर्ड और एंडाइंग बंदे वहां पे फ्रिक्वेंटली आते जाते रहते हैं ताकि वो इस यूनिवर्स को एक्सप्लोर कर सके। और यहाँ पे हमें वर्चुअल यूनिवर्स के एंशिएंट हाउस को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो बंदा बयान बयान चिल्लाता है, जो कि उसका दूसरा साथी होता है। और बहुत ही जल्द वहां पे एक और ब्लैक हॉर्न मैन अपीयर हो जाता है, जो कि उन्हीं छह में से सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट था उस थाउजेंड स्टार सेक्स ग्रुप में, जो कि Sector लॉर्ड लेवल नाइन का बयान होता है। और बयान स्क्रीन पर देखते हुए उससे कहता है कि वुकी आखिर तुम मुझे क्यों खोज रहे हो। तो हमें वुकी को दिखाया जाता है जो कहता है कि मुझे लगता है कि मैंने उस टारगेट को खोज लिया है। तो ये सुनकर बयान के एक्सप्रेशन भी हंसी खुशी हो जाते हो। यहाँ पे उसे लगता है कि शायद उसने उसको मार दिया होता। और यहाँ पे वो पूछता है कि क्या तुमने कंफर्म कर लिया कि वो वही टारगेट था। तो यहाँ पे हमें वुकी को दिखाया जाता है जो कहता है कि नहीं, अभी मेरे पास कोई रास्ता नहीं है उसके बारे में कंफर्मेशन करने के लिए। तो बयान सस्पिशियस होकर पूछता है कि क्यों आखिर तुम उसका आइडेंटिफिकेशन क्यों नहीं कर पा रहे हो। तो यहाँ पे उस Sector और पूरी स्टोरी को कंप्लीटली बता देता है कि कैसे उसने यूनिवर्सल लेवल नाइन को डिस्कवर किया और फिर बाद में उसके साथ क्या क्या हुआ। यहाँ पे ये सुनकर तो बयान भी चुप हो जाता है और बयान कहता है कि हाँ लेकिन तुम गलत हो। ये सुनकर वो पूछता कि गलत, आखिर में गलत कैसे हो सकता, वो यूनिवर्सल लेवल नाइन का बंदा है, वो उसमें जरूर मारा जा चुका होता है। यहाँ पर वो जरूर नाइन स्टार ओशियन से भी नहीं हुआ। और यहाँ पे वो की बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट होता है कि जिसने उसको मारा है वो वही एक्वायर्ड टारगेट है जो कि गॉड्स ने उसे दिया हुआ है। लेकिन बयान कहता है कि हाँ ये हो सकता है कि वो नाइन स्टार ओशियन से ना हो, लेकिन फिर भी क्या तुम ये भूल गया हो, तुम एक पॉइंट को भूल रहे हो। ये डेमन माउंटेन बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली हाई वैल्यू बैंक आते रहते हैं वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी से, और यहाँ पर ये बैंक सारे यूनिवर्सल लेवल नाइन पे आए हुए हैं और इन सबके पास अपने अपने तरीके होते हैं। और यहाँ पर तुम्हें ऑर्डिनरी बहुत कम मिलेंगे, मतलब कि ये सारे यूनिवर्सल के बंदे यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेयर और जीनियस मौजूद होते हैं, जिसके मर्तबा तुम्हें अपने टारगेट को एक्वायर करके उसके आइडेंटिफिकेशन को चेक करना होगा कि ये वही बंदा है जो कि गॉड ने हमें दिया या फिर नहीं। तो ये सुनकर वुकी भी स्टन हो जाता है क्योंकि उसने बताया है कि ऐसा भी कोई दूसरा भी हो सकता है। वो कहता है जाओ तुम्हें कुछ करना चाहिए। तो ये सुनकर वो की पूछता है कि क्या मुझे मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे उस केव के एंट्रेंस के पास रुक कर वहां पे सर्च को कंटिन्यू करना चाहिए। तो बयान कहता है कि हाँ तुम ऐसा ही कर सकते हो, तुम्हें वहां पर रहना होगा, वहां पर गार्ड करना होगा। थोड़ी देर बाद वहां पर तुम उस केव पे देखते हैं ना, वो वहां से निकल कर जरूर निकलेगा। अगर वो जिंदा रहा तो तुम्हें अपने एनर्जी को हाइड करना होगा, नहीं तो वो डिस्कवर हो गया तो वो वहां से भाग सकता हो। और अगर वो मरा रहा तो तुम्हें उसके सिंपली क्लाउड कॉन्टेंट वाइन के रिमेन्स को देखना होगा, और वो वेस्ट इतने ज़्यादा बेकार है कि वो उसके रिमेन्स को डिस्ट्रॉय नहीं किए होंगे। तो ये सुनकर वो भी इसकी हामी भरता और हमें सीन चेंज कर उस वास्ट पाथवे को दिखाया जाता है जहाँ पे ह्यूज लिजार्ड बेस्ट उस ह्यूमन Sector लॉर्ड को देखा होता है। वहां पर ह्यूमन Sector लॉर्ड भी उसके सामने से गायब हो जाता है, जिसके मर्तबा वो वहीं पर रुक जाता है कि उसे भी पता चल जाता है कि वो भाग चुका है, तो मैं क्यों उसके पीछे जाऊँ, मैं अपना लीडर हूँ, सबको एक साथ करना है। वो फिर वापस अपने जगह पे आ जाते हैं। यहाँ पे साउथ Sector लॉर्ड के बंदे भी उसके पीछे अपने केव में वापस आ चुके होते हैं। यहाँ पे हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि आइस बियर क्यूट में बना हुआ होता है, और वो देखता है कि सब लोग वापस आए तो वो सोचता कि आखिर सब लोग वापस क्यों आ रहे हैं, और यहाँ पर इसके बारे में सोचने लगता है। उसे भी नहीं पता था कि वो Sector लॉर्ड का बंदा कंप्लीटली मारा गया या फिर नहीं, लेकिन यहाँ पर सारे लोग वापस आ चुके होते हैं और यहाँ पर वो सब चीज सोच रहा होता है। और यहाँ पे बहुत लंबी चौड़ी बातें होती है जो कि Luo Feng अपने दिमाग में ही सोचता है, तो उसको मैं स्किप करता हूँ। फिर हमें सीन चेंज कर डेन बेस्ट को दिखाया जाता है जहाँ पे वो आइस भी उनके पीछे आ चुका होता है और वो लोग भी अपने केव एंट्रेंस पे आ चुके होते हैं। लेकिन Luo Feng अपने वर्ल्ड एनर्जी रिपल से स्कैन करता है और जो कहता है कि यहाँ पर Sector लॉर्ड के बंदे हो सकते, और Luo Feng अपने आइस बियर की बॉडी में ही वहां से आगे बढ़ने लगता है। और अब फिर हमें ब्लैक हॉर्न स्किनी मैन को दिखाया जाता है जहाँ पे वो 870 केव्स के तभी देख रहा होता है, लेकिन तभी वहां पर उसको बेस्ट दिखने लगता है। हमें दिखाया जाता है कि उसके तरफ एक यूनिवर्सल लेवल थ्री का बेस्ट आ रहा होता है, जिसे देखकर वो राहत में होता है क्योंकि उसे लगा कि कोई Sector लॉर्ड का बेस्ट उसके पीछे आ गया होता है। वो कहता है कि ये इतना ज़्यादा स्टूपिड है, ये इतना ज़्यादा कमजोर है कि मुझे इसको मारने से भी कोई फायदा नहीं है। वो बहुत ज़्यादा लेजी हो रहा था, लेकिन उसे कौन बताया कि ये जो बेस्ट जा रहा है वो कोई और नहीं अपना Luo Feng है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वो कि वो अभी भी डरा हुआ होता है कि उसे क्या करना चाहिए। अगर वो वहां गया और उसके रिमेन्स को चेक करने गया तो वो बेस्ट उसको मार सकते हैं। यहाँ पे हमें यहाँ पे Sector लॉर्ड वू को दिखाया जाता है जो क्या था, चलो मैं यहीं पे रहूंगा, उसका इंतजार करूंगा, वो सब जब अंदर चले जाएंगे या फिर कोई मुझे रास्ता मिलेगा तो मैं जरूर चेक करूंगा। और अब फिर हमें आइस पाथवे को दिखाया जाता है जहाँ पे वो आइस भी धीरे धीरे करके उस वर्ल्ड एनर्जी एरिया को छोड़कर निकल जाता है। और हमें यहाँ आइस बियर्ड को दिखाया जाता है जो क्या था कि मुझे नहीं लगा था कि वो Sector लॉर्ड का बंदा अभी भी वहीं पे मौजूद होगा। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि Luo Feng अभी 10,003 किलोमीटर 870 केव्स के इंटरेक्शन से दूर आ चुका होता है। उस बंदे की रेंज सिर्फ 10,000 किलोमीटर की होती है। Luo Feng उसके एरिया से बाहर निकल चुका होता है और बबाता ये सारी चीजें उसके कॉन्शियसनेस के थ्रू कम्युनिकेट करके बता रही होती है। और वो कहता है कि अभी के मर्तबा ये बहुत ज़्यादा सेफ है, यहाँ पे अगर तुम डिस्कवर हुए तो तुम यही मेथड को ट्राई करके अपने आप को बेस्ट में चेंज कर सकते हो और फिर उसी के मेथड से तुम किसी और दूसरे केव में जा सकते हो। यहाँ पे दूसरा बेस तुम्हें कोई हार्म नहीं करेगा और कोई सस्पेक्ट भी नहीं करेगा। और यहाँ पे बबाता उससे कहती है कि Luo Feng, यहाँ पर जो बंदा आया हुआ था वो बीस्ट को मारने नहीं आया हुआ था, उसका ट्रू एम ही तुम हो, यहाँ पर तुम्हें मारने आया हुआ है। तो ये सुनकर Luo Feng थोड़ा सा घबराने लगता है और कहता है कि क्या वो मैं हूँ जिसे वो मारने आया था? तो बबाता उससे कहती है कि हाँ वो तुम्हें ही मारने आया है। आखिर एक Sector lord का बंदा इतने हाई अलर्ट पे एक केव के एंट्रेंस के पास क्यों खड़ा होगा? वो रिलैक्स नहीं करने की कोशिश कर रहा है। अगर तुम्हें यहाँ पे मारना नहीं होता तो आखिर वो उस केव के सामने इतने हाई अलर्ट से क्यों बैठा होगा? तो Luo Feng भी थोड़ा सा घबराते हुए कहता कि आखिर वो मुझे क्यों मारना चाहता है। तो बबाता उससे कहते हैं कि यहाँ पे वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी में कई सारे एबोरिजिनल है जो कि वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी को ज्वाइन करना चाहते हैं और उन सब का मेन मकसद है कि उनको एक महीना यहाँ पे रुकना है, फिर उनके पास मिशन कंप्लीट हो जाएगा, या फिर उनके पास दूसरा रास्ता है कि वो एक हज़ार ब्लैक टैग या फिर एट रेड टैग को एक्वायर कर सकते हैं। और देखा जाए Sector लॉर्ड लेवल नाइन के स्ट्रेंथ से तो एक हज़ार ब्लैक टैग और एक महीने तक सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा आसान होता है और उन सबको कोई भी ज़रूरत नहीं है एक केव की तरफ गार्ड करके वहां पे रहना। और वो क्या आता है कि अगर मैं सस्पेक्ट भी करूं कि ये वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी पे यहाँ से आया हुआ है तो यहाँ पर उसे तुम्हें मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वो लोग तुम्हें मारते तो वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी का बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है फ्यूचर में, क्योंकि तुम वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के बहुत ही अच्छे फ्रूट साबित होने वाले हो। वो कहती है कि मुझे लगता है कि यहाँ पर कोई ऐसा है जो कि दूसरे कंपनी का होगा जो कि तुम्हें मरा हुआ देखना चाहता है। तो ये सुनकर Luo Feng के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं और कहते हैं कि क्या कौन है मुझे जो मरा हुआ देखना चाहता है। तो यहाँ पे बबाता उससे कहती है कि यहाँ पर अकॉर्डिंग टू इंफॉर्मेशन देखा जाए तो यहाँ पे तीन कोर मेंबर्स है जो कि डेमन माउंटेन में एंटर हो चुके हैं और यहाँ पे हो सकता है कि तुम उसके फर्स्ट टारगेट हो। वो बबाता श्योर होते हुए कहती है कि अगर देखा जाए तो दूसरा वो डेमन नॉर्थ माउंटेन में एंटर हो चुका है और यहाँ पर तुम्हारे चांसेस है कि तुम किसी भी ट्रू टारगेट बन सकते हो जिसके चांसेस फिफ्टी परसेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे Luo Feng उससे फिर से पूछता है कि पचास परसेंट चांस आखिर कौन है जो मुझे मारना चाहता है, आखिर मैंने किसको ये ऑफेंड किया है। तो बबाता उससे कहती है कि यहाँ पर देखा जाए तो मैं भी नहीं जानती कि कौन तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा है, कौन तुम्हें मारना चाहता है, लेकिन देखा जाए कि तुमने किसको कब ऑफेंड किया। और वो कहती है कि मैंने अपने टीचर को 60 मिलियन ईयर्स से फॉलो किया है और मैंने अपने कई सारे म्यूचुअल डिसेप्शन को देखा और मैं तुम्हें केयरफुल करने के लिए एडवाइस देती हूँ कि ये डेमन माउंटेन एक्सप्लोरेशन इतना भी सिंपल नहीं होने वाला है, तुम्हारी इसमें जान भी जा सकते हो। हमें आइस बियर को दिखाया जाता है जो कहता है कि मैं समझ गया। और फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि उस जंगल से निकलने की कोशिश करता है और कहता है कि यहाँ पे कोई एग्जिस्ट नहीं है, इसलिए मुझे कोई और रास्ता ढूंढना पड़ेगा यहाँ से इस फॉरेस्ट से निकलने के लिए। और वो आइस बियर वहाँ से धीरे धीरे रोड करते हुए आगे निकल रहा होता। यहाँ पे हमें सीन चेंज कर वाइल्ड बीस्ट के आइस माउंटेन एरिया को दिखाया जाता है जो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं, जहाँ पे lizard beast, giant human beast और बर्ड बीस्ट का नेस्ट था। और ये तीनों Sector lord पाइनिकल होते हैं जो कि तीनों का अलग अलग एरिया होता है, वो अलग अलग एरिया पे राज बनाए हुए रखते हैं। और Luo Feng भी बिल्कुल स्लोली और स्टूपिडली वहां से आगे बढ़ रहा होता है और लगभग तीन घंटे बाद वो पूरा का पूरा बेस्ट एरिया ही कवर कर लेता है। और हमें दिखाया जाता है Luo Feng को जो कि थोड़ा सा राहत में होता है और वो बोलता है डैम, यहाँ पे मैं फाइनली बेस्ट ग्रुप एरिया में आ चुका हूँ, मैं यहाँ पर आके रिलैक्स कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं बताया जाता है कि यहाँ का जो रास्ता होने वाला है ये बहुत बड़ा आइस फॉरेस्ट से कवर होने वाला है और यहाँ पे ओकेजनली कोई भी एक या दो बीस्ट को देख सकता है। हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि अभी भी अपने आइस बियर Luo Feng की बॉडी में होता है और वो कहता है कि वो Sector lord का बंदा अभी भी वहाँ गार्ड कर रहा होगा, इसी के मर्तबा मैं पीछे नहीं जा सकता हूँ, मुझे बस आगे बढ़ता रहना चाहिए। और Luo Feng वहाँ पे कोई भी बीस्ट को नहीं देखता है क्योंकि यहाँ का जो एंडलेस फॉरेस्ट था वो बहुत ज़्यादा बड़ा था और यहाँ पर किसी बीस्ट का मिलना वो बहुत ही रेयर होता है। और फिर वो आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन तभी वहाँ पे डेमन लॉर्ड उसके सोल पे अटैक करके उस पे इन्वेड करने की कोशिश करता है। आइस बियर Luo Feng को दिखाया जाता है जो कहता है कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल खड़ा कर रहा है, जितना ज़्यादा मैं डीपर फॉरेस्ट में जा रहा हूँ उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर डेमन नोट होती जा रही है। और यहाँ पर फॉर्मलेस और नॉइजलेस डेमन नोट Luo Feng के सोल पे बार बार अटैक करने लगती है और Luo Feng को भी बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है। और Luo Feng शौक होते हुए कहता है कि इन डेमन नोट की स्ट्रेंथ तो आराम से किसी भी नॉर्मल Sector lord लेवल थ्री के बंदे को अपने कंट्रोल में कर सकती है। और Luo Feng ने अपने फैंटेसी आइलैंड की मदद से अपने कॉन्शियसनेस पावर को बढ़ा लिया था जो कि कंपेरेबल है एक नॉर्मल अनडाइंग बीइंग जितनी। और यहाँ पर Luo Feng इसी कारण ये सब सर्वाइव कर पा रहा था। और फिर Luo Feng को दिखाया जाता है जो उस हिप्नोटिज्म को नहीं सह पा रहा होता है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा उसको हार्ड हो रहा होता है। और फिर तभी हमें दिखाया जाता है एक साउंड को जो आकर Luo Feng के हिप्नोटिज्म शुरू कर देता है और वो उस पर आके अटैक कर देता है। और Luo Feng उसके इल्यूजन में जाने लगता है, लेकिन Luo Feng अपनी विल पावर से उसको ब्रेक करने की कोशिश करता है। हमें दिखाया जाता है आइस बियर जो कि एक ब्लैक एनर्जी की तरह बन जाता है और फिर से अपने ह्यूमन फॉर्म में आ चुका होता है अपने बेस्ट फॉर्म को छोड़ने के बाद। और यहाँ पर Luo Feng अपने ह्यूमन बॉडी में आया होता है, ना कि अपने मोसा क्लैंस को छोड़कर यहाँ पे आ चुका होता है, क्योंकि Luo Feng को डर था कि मोसा क्लैन को ज्यादा देर तक रिवील करने से क्या पता किसी को इसके बारे में पता चल सके। और Luo Feng उससे आगे बढ़ने लगता है। और Luo Feng पहले देखा था कि डेमन लॉर्ड जो कि Sector lord थ्री के बराबर थी, यहाँ तक कि देखा जाए तो Sector lord सिक्स और सेवन भी अब इसको सह नहीं सकते। और Luo Feng पे और भी ज्यादा कॉन्शियसनेस अटैक होने लगता है और फिर Luo Feng ऐसे ही आगे बढ़ने लगता है। लेकिन Luo Feng फिर से सोचता है कि अभी जो मैं यहाँ पे आया हूँ यहाँ पे एक अनडाइंग बीइंग को भी हिप्नोटाइज किया जा सकता है। Luo Feng खुद से पूछता है कि क्या मुझे आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन Luo Feng कहता है कि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं, मैं अपने लिमिट्स के बारे में जानता हूँ और ये डेमन नोड मेरे थ्रेशोल्ड से बहुत ही ज़्यादा है। और यहाँ पे वो कहता है कि चलो मुझे और भी आगे जाना होगा। और Luo Feng ऐसे ही करके जंगल के और अंदर जाने लगता है। हमें सीन चेंज कर एक लाख किलोमीटर दूर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे Luo Feng चलते चलते वहाँ पे आ चुका होता है। Luo Feng पे अभी डेमन लॉर्ड बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग पावर से अटैक कर रहा होता है। यहाँ तक कि कोई भी Sector लॉर्ड का पाइनिकल बंदा होता तो इस डेमन लॉर्ड से हिप्नोटाइज हो चुका होता है। Luo Feng अपने दांतों को पीसते हुए एक ब्लेड की तरह आगे बढ़ रहा होता है। और यहाँ पर Luo Feng की कॉन्शियसनेस अपने हाई अलर्ट पे थी, जिसने अपने लिमिट को भी कंडेंस कर लिया होता है। और Luo Feng को दिखाया जाता है जो कहता है कि ये अभी लिमिट से मैं बहुत नीचे, मैं अभी और भी कर सकता हूँ, लेकिन Luo Feng जानता है कि यहाँ पे वो केयरलेस नहीं हो सकता है। और फिर Luo Feng ऐसे ही करके 2000 किलोमीटर और भी चले जाता है आगे। यहाँ पर उसके सामने तीन फैमिली स्पेशियस पाथवे बन चुका होता है, जहाँ पर Luo Feng को किसी तीनों में से एक को चूज करना। तो Luo Feng स्माइल करते हुए कहता है कि ये केव पाथवे, क्या ये आइस फॉरेस्ट खत्म हो चुका है? Luo Feng बहुत ज्यादा क्यूरियस होता है। वो कहता है कि ये आइस पॉइंट में कई सारे स्ट्रॉन्ग डेमन नोट्स मौजूद थे, क्या यहाँ पे कोई सीक्रेट मौजूद नहीं हो सकता है? और Luo Feng वहाँ पे चारों तरफ देखता है हंड्रेड किलोमीटर आइस फॉरेस्ट में, जहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे जरूर कोई स्पेशल होने वाला है। और Luo Feng वहाँ पे सोचता है कि चलो मैं यहाँ पे रैंडमली किसी को पिक कर लेता हूँ। और Luo Feng थर्ड पाथवे की तरफ निकल जाता है, जो कि बीस किलोमीटर चौड़ा और सात से आठ किलोमीटर टॉल होता है। और Luo Feng उसकी कंपेयर में एक चींटी के बराबर लग रहा था। और Luo Feng उस एंट्रेंस में आ चुका होता है, लेकिन तभी वहां पे एक विजिबल एनर्जी व्हीलपुल होती है, जिसमें कि अनबिलीवेबल टेरिफाइंग स्वेलिंग स्ट्रेंथ होती है, जो कि केव के एंट्रेंस पे ही जनरेट हो रही होती है। और Luo Feng को कोई भी टाइम नहीं मिलता उसको रिएक्ट करने के लिए। और मैं दिखाया जाता है कि Luo Feng उसमें खींचा चला जाता है, जो कि एक नॉइज डेमन नोट होती है, जो कि सीधे जाके उसके कॉन्शियसनेस को भेज देती है। और ये ऐसा लगा था जैसा कि उसकी कॉन्शियसनेस उसके सामने ना टिक सकती हो। ये ऐसा ही था जैसा कि एक बड़े बड़े समुंदर की लहर में एक छोटी सी नाव उसमें बह रही हो। ये बहुत ज्यादा भयंकर था। हमें Luo Feng को दिखाया जाता जो कि उसमें कोलैप्स करने लगता, Luo Feng की कॉन्शियसनेस उससे फाइट करने लगती है। लेकिन तभी वहां पर Luo Feng की क्लाउड कॉन्टेक्ट वन उसके बॉडी से निकलती, वहां पे केप को आकर उसमें धंस जाती ताकि Luo Feng को वहां आगे जाने से रोका जा सके। और उस केप की चौड़ाई 20 किलोमीटर होती है और domain lord level 9 contact one बनने के बाद उसकी लिटिल डिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ चुकी होती है। ऐसा लगा था जैसे कोई ऑक्टोपस हो जिसके बहुत बड़े टेंटिकल्स मौजूद हो और वो उससे अपने अनबिलीवेबल स्ट्रेंथ से उसको रोके हुए था। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि वहां पर वो Luo Feng के सारे प्लांट्स टाइप भी उखड़ के फेंका जाते हैं और यहाँ पे Luo Feng उसकी तरफ कहानी लगता है और डेमन लॉर्ड और भी ज्यादा फास्ट होने लगता और Luo Feng की कॉन्शियसनेस फिर से टूटने लगती है। लेकिन ये देखकर Luo Feng जल्दी से अपने मोसा क्लासमैन की बॉडी को ट्रांसफॉर्म कर लेता है और Luo Feng ऑलरेडी एक तीस सेंटीमीटर लंबा छह सेंटीमीटर व्हाइट शटल के जैसा बन चुका था, सोरिंग शटल जैसा आप समझ लो Luo Feng उसी में ट्रांसफॉर्म हो चुका था। और यहाँ शटल की साइज नॉर्मल बॉडी से बहुत ही छोटी थी और यहाँ पे वो इसीलिए बनी हुई थी ताकि वो इसके डेमन नाउट को और भी सप्रेस कर सके। Luo Feng ऐसे ही करके आगे बढ़ने लगता और उस केव को ब्रेक थ्रू करते हुए उस केव के अंदर चला जाता है और मोसा शटल को दिखाया जाता जो कि ऑलरेडी हंड्रेड मीटर केव में आ चुका होता है। वो टेरिफाइंग स्वेलो स्ट्रेंथ भी इंस्टेंटली गायब हो चुकी होती है। और उसके बाद Luo Feng अपने शटल को छोड़कर एक ब्लैक एनर्जी फॉर्म करके ह्यूमन बॉडी में आ चुका होता है और Luo Feng उस सेंटर ऑफ केव में देखने लगता है जहाँ पे टोटल तीन केव्स थी। और Luo Feng अपने पिछले वाले सीन को रिकॉल करने लगता है जहाँ पे उसने सीन इस सब चूज किया था कि उसको किसमें जाना चाहिए। और अब फिर यहाँ पे Luo Feng आराम से सोचता कि आखिर अगर वो स्वेलो हो जाता है यहाँ पर तो उसके साथ क्या होने वाला था। लेकिन तभी वहां पे बाता उससे क्या थे Luo Feng ये एक टिपिकल डेथ ट्रैप था जो कि यूनिवर्स सीक्रेट रीजन में मौजूद था। तो ये सुनकर Luo Feng उससे पूछता कि आखिर ये डेथ ट्रैप क्या है। तो हमें यहाँ पर बाता को डेथ ट्रैप को बताते हुए बताया जाता है। तो भाई लोग अभी से लेके मैं सात तारीख तक सिर्फ दो ही वीडियोस अपलोड कर पाऊंगा क्योंकि अभी मेरे एग्जाम्स आ चुके हैं तो इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पाऊंगा। इसलिए सात तारीख जैसे ही होंगे मैं कोशिश करूंगा तीन से चार वीडियोस हमेशा अपलोड किया जा सके। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर डेथ ट्रैप क्या होने वाला है, क्या Luo Feng उस डेथ ट्रैप को पार करके किसी ट्रेजर को एक्वायर कर पाता है या फिर नहीं, या फिर Luo Feng उस डेथ ट्रैप में फिर से फंसने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।